दोस्तो आज के इस वीडियो के अंदर मैं शेयर करने वाला हूँ आपके साथ OPPO F17 का एक long term review पिछले काफी दिनों से मैं स्मार्टफोन को use कर रहा हूँ और आज एक detail review में आपके साथ इसका share करने वाला हूँ इसके अलावा मेरे पास मैंने personal use के लिए oneplus node जो है वो purchase किया है अगर आप चाहेंगे तो उसका review में आपको बना के दे दूँगा और realme का node 20 pro जो हो हमारे पास आ चुका है उसका review में आपको दे दूँगा और साथ ही कुछ और भी equipment हमारे पास आये हुए भाई तुम थोड़ा शोर कम मचा लोगे तैंक यू तो गाईज आज के इस वीडियो के अंदर हम बात करने वाले हैं OPPO F17 के detailed review के बारे में बाकी और आपको reviews देखने तो उसके लिए चैनल को subscribe जरूर कर दीजेगा और bell icon नहीं दबाये तो bell icon को भी दबा दीजेगा मेरा नाम है संदीफ और चैनल का नाम है टेकवानी बिना वक्त गवाए let's get started सबसे पहले हम बात करेंगे OPPO F17 के design के बारे में और यहाँ पर आपको काफी luxurious सा design जह हो देखने हो मिल जाता है एक leather head design मैं इसको बोलूँगा काफी अच्छी firm grip भी इसके विए से हो जाती है हाथ के अंदर तीन color variants आपको यहाँ पर देखने हो मिलते है blue, silver और orange और honestly बताऊं तो जो orange color है वो मुझे काफी ज़ादा पसंद आया है thickness के अगर मैं बात करूँ तो यहाँ पर आपको सिर्फ 7.45 mm की thickness देखने हो मिलती है जो कि काफी मतलगी इस phone को stylish look दे दिया है काफी हाथ में भी firm grip इसके आपको देखने हो मिल जाएगी weight की अगर मैं बात करूँ तो सिर्फ 163 gram का weight आपको इस phone के अंदर देखने हो मिलता है और यार यह काफी light weight जो हो feel होता है हाथ के अंदर तो design और build quality की अगर मैं बात करूँ तो यार यह leatherite जो texture है यह head turner है आप जहाँ पर भी जाएंगे लोग definitely इसको मुढ़ मुढ़ के देखेंगे तो build quality से और design से मैं काफी जादा satisfied हो इस smartphone के बात करूँ अगर मैं display की तो यहाँ पर आपको 6.44 inches का एक full HD plus का OLED display देखने हो मिल जाता है दोस्तो यह AMOLED display है जहाँ पर आपको 90.7 का screen to body ratio देखने हो मिल जाता है और 20.9 का expect ratio देखने हो मिल जाता है honestly बताऊं तो यहाँ पर आपको काफी vibrant colors जो देखने हो मिल जाते हैं और super AMOLED display का काफी फाइदा उठाया है तो यहाँ पर आपको in display fingerprint scanner भी देखने हो मिल जाता है जो की काफी fast है और face unlock का support भी आपको देखने हो मिल जाएगा तो मुझे कोई भी शिकायत नहीं है fingerprint scanner और face unlock दोनों ही काफी fast है और जो picture quality है super AMOLED display की तो वो तो सब कोई पता ही काफी अच्छी होती है तो display, build quality और design के मामले मुझे कोई भी शिकायत स्मार्टफोन से नहीं है बात करता हूँ अगर मैं camera division की तो यहाँ पर rear में आपको काफी अच्छा camera module देखने हो मिल जाता है देखने में काफी stylish लगता है quad camera का support आपको यहाँ पर देखने हो मिलेगा सबसे पहले मैं आपके साथ front और back camera के video sample जाओ शेयर कर देता हूँ उसके बाद मैं picture quality की बात करूँगा दोस्तों यह है OPPO F17 का front camera और अगर आप मेरे पीछे देखिए तो काफी अच्छी तरीकी से exposure को जो है वो maintain किया जा रहा है यहाँ पर और 16 Megapixel का selfie camera आपको यहाँ पर देखने हो मिल जाता है मुझे कोई भी problem अभी तक इस camera में नहीं आई है थोड़ा सा थोड़ा सा over saturation मेरे को यहाँ पर नजर आ रहा है जो शाएद आपको भी दिखाई दे रहा होगा beautification mode जो है बिल्कुल मैंने जीरो पर कर रखा है तो यह जो है वो selfie camera की video quality है और अब बात कर लेते हैं इसके rear camera के बारे में दोस्तों यह video जो है ओपो F17 के rear camera से में बना रहा हूँ और picture quality जो है आप देख सकते हैं साथी stabilization का भी आपको idea जो है वो लग जाएगा कि कैसी quality आपको video के अंदर देखने हो मिल रही है फिलाल तो अगर मैं बात करों तो exposure जो है वो काफी अच्छे तरीके से maintain किया गया है और colors की अगर मैं बात करों तो उनकी accuracy भी आप ठीक बोल सकते हैं काफी अच्छे accuracy आपको यहाँ पर देखने हो मिल जाएगी तो दोस्तों यह तो थे video sample और बात करों गर मैं photo samples की तो जो rear camera है primary 16 megapixel का वहाँ पर आपको काफी अच्छी picture quality daylight के अंदर देखने हो मिल जाएगी यहाँ पर मुझे कोई भी शिकायत जहाँ देखने हो नहीं मिले color tone, saturation और exposure को जो है वो काफी अच्छे तरीके से maintain किया गया है और बात करों गर मैं ultra wide angle lens की तो यहाँ पर भी मुझे काफी satisfaction देखने हो मिला खास कर daylight के अंदर जो है वो 8 megapixel का ultra wide angle lens काफी अच्छा perform करता है और बात करों गर मैं selfie camera की तो यहाँ पर आपको 16 megapixel का selfie camera देखने हो मिल जाता है जहाँ पर मुझे daytime के अंदर कोई भी शिकायत जहाँ देखने हो नहीं मिली है अच्छी खासी selfie भी आपको यहाँ पर देखने हो मिल जाएगी इसके अलावा दो monochrome sensor आपको इस smartphone के अंदर देखने हो मिल जाते हैं मैं बार-बारी बोल रहाँ कि daylight के अंदर यह आपको decent performance दे देगा वहाँ पर आपको निराशा नहीं होगी लेकिन जहाँ पर night photography की बात आती है वहाँ पर यह smartphone इतना अच्छा perform नहीं करता है इसके अलावा एक बात और मेरे mind में है कि same range के अंदर अगर मैं बात करता हूँ तो आपको realme 7, realme 7 pro मतले आसपास की बात करता हूँ या फिर Samsung के Galaxy M31 का जो है वो model देखने हो मिल जाता है जहाँ पर camera जो है वो काफी अच्छी quality का आपको देखने हो मिल जाएगा 64 megapixel के आपको primary sensor वहाँ पर देखने हो मिल जाते हैं तो कहीं ना कहीं इसी range के अंदर आपको better camera performance भी देखने हो मिल सकती है और दोस्तो बात करोगर मैं battery और charging की तो यहाँ पर आपको 4000 mAh की battery जह हो देखने हो मिल जाते है exactly अगर बात करूँ तो 4015 mAh की battery आपको देखने हो मिल जाएगी 730 watt का आपको Wook 4.0 का support देखने हो मिल जाते है तो fast charging का support आपको यहाँ पर देखने हो मिल रहा है और 0 to 100% की अगर हम बात करूँ तो 56 minute में company जह हो claim करते है कि 0 to 100% आपकी battery जह हो पूरी charge हो जाते है यहाँ पर 1 घंटा 2 मिनट के आसपास मेरे smartphone को लगा पूरा 0 to 100 charge होने में तो आप मान सकते हैं कि 1 घंटे के आसपास में 4000 mAh की battery जह हो पूरी charge हो जाएगी 30 watt के VOOC charger के साथ और दोस्तों बात करोगर मैं performance की तो यहाँ पर आपको LPDDR4X का support देखने हो मिलता है RAM के अंदर साथ ही UFS 2.1 का support देखने हो मिलता है तो speed के अंदर definitely RAM और storage की quality जह हो काफी अच्छी है 6 GB RAM और 128 GB storage वाला variant जह हो मुझे 17,990 रुपय का पड़ा है और अगर gaming performance की बात करूँ तो यहाँ पर आपको Qualcomm Snapdragon 662 का support देखने हो मिलेगा जो की 11 NM की technology में बनावा एक processor है और honestly अगर मैं बात करूँ तो शायद इस वीडियो के अंदर आपको idea नहीं लगेगा मैं COD और Free Fire दोनों game आपको play करके दिखा देता हूँ तो gameplay आपको यहाँ पर काफी smooth नजर आ रहा है लेकिन ऐसा है नहीं actual में जो gaming performance है वो यहाँ पर आपको अच्छी नहीं देखने हो मिलती है अगर आप gaming के point of view से smartphone को खरीदने का plan कर रहे हैं तो आप अपना idea ड्रॉप कर सकते हैं यहाँ पर इसी range के अंदर आपको काफी अच्छे और smartphone देखने हो मिल जाएंगे जहाँ पर gaming आप काफी अच्छी कर पाएंगे यहाँ पर gaming के अंदर मैं इसको 10 में से 6 number दूँगा आप moderate use इसको कर सकते हैं अगर आपको normal use चल रहा है तो कोई दिक्कत नहीं है अगर आप hardcore इसको use करने का plan कर रहे हैं तो कहीं ना कहीं आपको यहाँ पर problem आने वाली है बाकि storage के अगर मैं बात करनों तो आपको 128GB की storage यहाँ पर देखने हो मिल रही है साथ ही dedicated microSD card का slot भी आपको लगाने को मिल जाता है तो 2 4G की SIM आप यहाँ पर लगा सकते हैं साथ ही अलग से memory card लगा के अपनी storage को बढ़ा भी सकते हैं और दोस्तों बात करोगर मैं OS की तो यहाँ पर आपको Color OS 7.2 का support देखने हो मिल जाता है साथ ही आपको Android 10 का support भी देखने हो मिल जाएगा रोज मर रहा के काम के अंदर मुझे कोई problem नहीं आई काफी smooth यह smartphone आपको experience दे देगा बात करोगर मैं Widevine L1 support की तो वो भी आपको यहाँ पर देखने हो मिल जाता है तो Super AMOLED display है साथ ही आप Netflix और Amazon Prime को Full HD के अंदर देख सकते हैं बाकि कौन्स की बात करोओं तो इस नोड़ा gaming phone यहाँ पर normal game तो यह handle कर सकता है बट hardcore gaming के लिए आपको निराशा जो हो सकती है और बात करोगर camera performance की तो आपको decent camera performance जो देखने हो मिल जाती है लेकिन night के अंदर इतनी अच्छी आपको camera performance देखने हो नहीं मिलेगी वहाँ पर आपको निराशा हो सकती है और बात करोगर मैं call connectivity की तो यहाँ पर मुझे कोई भी problem इस smartphone के अंदर नहीं आई है call connectivity काफी अच्छी यहाँ पर आपको देखने हो मिल जाती है साथ अगर आप speaker phone पर बात करते है तो वहाँ पर भी आपको कोई problem जो हो देखने नहीं आएगी और अगर आप Bluetooth से किसी device को connect करते है तो वहाँ पर भी मुझे कोई issue देखने कर नहीं मिला Wi-Fi की अगर मैं speed की बात करूँ तो मुझे यह थोड़ा सा feel हुआ कि और smartphone जो इसी range अंदर available है वहाँ पर मुझे थोड़ इसी speed जो है इसकी Wi-Fi की download की कम लगी बाकि यह subjective हो सकता है हो सकता है आपके यहाँ पर जो आप smartphone यूज करें तो Wi-Fi में आपको ठीक speed मैसूस हो बाकि downloading करते वक्त जो एक speed आती है वो मुझे कहीं न कहीं आपर कम मैसूस हुई बात करोगर मैं audio quality की जो speakers है तो यहाँ पर आपको stereo speakers तो देखने को नहीं मिलते जिन जिन लोगों ने गाने को पैचान लिया है यहाँ पर एक decent quality की audio आपको देखने हो मिल जाती है loud नहीं है लेकिन सही तरीके से balanced audio आपको देखने हो मिल जाएगी तो इस मामले में ठीक ठाक आपको speaker की quality जो हो देखने को मिल जाती है और आखिर में बात करों तो क्या 17,990 रुपे के अंदर ये एक truly value for money smartphone है तो यहाँ पर मैं आपको honestly अपना opinion बताता हूँ मेरी नजर में ये एक value for money smartphone नहीं है 18,000 रुपे अगर मुझे spend करने है तो यहाँ पर मैं एक example आपके साथ share कर सकता हूँ कि अगर आप कई बारी कई showroom में जाते ना अंदर उसके बाहर एक ही इंसान उसी shirt को white color की shirt को cotton की shirt को 500 रुपे की बेच रहा है उसी को डबे में अच्छी तरीके से pack करके showroom के अंदर 1200 रुपे का बेचा जा रहा है तो इस smartphone कुछ उसी तरीके से packaging इसकी काफी अच्छी है look and feel काफी अच्छी है लेकिन अगर मैं value for money की बात करूं तो यहाँ पर आपसे extra पैसे लिए जा रहे हैं हाँ अगर यहाँ पर processor अच्छा होता तो definitely और camera थोड़ा सा और अच्छा होता तो कहीं ना कहीं है 17,990 रुपे के अंदर अपने price को justify करता लेकिन camera में improvement की ज़रुत है सात प्रोसेसर जो है वो at least 700 series का यहाँ पर होना चाहिए था इन दो चीजों की वज़े से मैं definitely यह बोलूँगा कि फिलाल 18,000 रुपे के अंदर थोड़ा सा overpriced यह smartphone है लेकिन क्यूंकि offline centric smartphone है तो मेरे ख्याल से बड़े अराम से बिकेगा और OPPO Vivo के phone होते भी दुकानदार क परपस के लिए तो उसको अराम से बेच भी पाएंगे बाकी भाई यह था मेरा honest opinion आपको वीडियो कैसा लगा मुझे जरूर नीचे comment box में बताईएगा और किसी और smartphone का अगर आपको review देखना है तो उसका नीचे मुझे comment box में बता दिजेगा ऐसे वीडियो देखने के मैंने भी रहिएगा अपना प्यार दिखाने के लिए वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजेगा मैं मिलता हूँ बहुत जल्दी आपसे नेक्स वीडियो के अंदर